स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल स्टडी विद मोटिवेशन में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं O Level के समकक्ष कौन सा डिग्री डिप्लोमा मान्य होता है। हाल ही में यूपी पुलिस में आई हुई उप निरीक्षक गोपनीय, सहायक उप निरीक्षक लिपिक, सहायक उप निरीक्षक लेखा, कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए के पदों पर वैकेंसी आई हुई है, आपको पता ही है। और इसमें O Level के समकक्ष अर्हता भी मांग रहा है, तो जिसे लेकर के बहुत कन्फ्यूजन है कि O Level के समकक्ष कौन-कौन से आपके डिग्री या डिप्लोमा मान्य होंगे। तो उत्तर प्रदेश का जीओ क्या है, गवर्नमेंट ऑर्डर क्या है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो समकक्षता संबंधी सारी समस्याओं का निपटारा आपका होने वाला है, तो वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं जो वैकेंसी आई हुई है यूपी पुलिस में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यूपी पुलिस निरीक्षक गोपनीय पद के लिए यहाँ पर जो आपका O Level ले रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो भारत सरकार के राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान जो आपका पूर्व में डोएक था, तो उसमें कंप्यूटर O Level की परीक्षा उत्तीर्ण अथवा सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, एक ये दे रखा है यहाँ पर। उसके बाद पुलिस सहायक उप निरीक्षक लिपिक के लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हो कि O Level के समकक्ष मान्यता। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए पुलिस सहायक उप निरीक्षक लेखा के लिए भी जो आपका O Level की परीक्षा उत्तीर्ण अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष अर्हता। तो इस वजह से काफ़ी कन्फ्यूजन है। तो चलिए दोस्तों, और आपका जो कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए में वैकेंसी आई हुई है वहाँ पर भी O Level के समकक्ष मांगा जा रहा है। ये आपका कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड ए की वैकेंसी है, इसमें भी आप देख सकते हो कि डोएक विभाग से कंप्यूटर में O Level की परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अन्य परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। तो यहाँ पर भी समकक्षता की बात की गई है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो ये समकक्षता संबंधी जो आपका जियो सरकार उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जारी किया गया था, यहाँ पर आप देख सकते हो प्रेषक डॉक्टर देवेश चंद चतुर्वेदी, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, सेवा में समस्त अपर मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, सचिव उत्तर प्रदेश शासन, समस्त विभागाध्यक्ष उत्तर प्रदेश, समस्त मंडलायुक्त जिलाधिकारी। और ये आपका जो जियो जारी हुआ था ये आपका आया था पाँच मई दो हज़ार बाईस को, और यहाँ पर O Level के समकक्ष बात की गई है। तो देख, देख सकते हैं कि कार्मिक अनुभाग दो विषय क्या है आपका, कंप्यूटर कोर्स O Level तथा उसके समकक्षता निर्धारित किए जाने के संबंध में। और उपयुक्त विषय के संबंध में कार्मिक अनुभाग दो के कार्यालय ज्ञापन संख्या यहाँ पे दी हुई है। O Level के समक्ष कोर्स के निर्धारण हेतु कमेटी का गठन किया गया। कमेटी के सदस्य श्री कुमार विनीत, विशेष सचिव IT एवं इलेक्ट्रॉनिक्स विभाग एवं प्रबंध निदेशक यूपी डेस्को उत्तर प्रदेश शासन एवं श्री हरि प्रसाद शाही, विशेष सचिव कार्मिक विभाग उत्तर प्रदेश शासन द्वारा O Level कोर्स के समकक्ष कोर्स के निर्धारण के संबंध में पूर्व में गृह विभाग व उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आदेश या सुझाव के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य में समिति द्वारा O Level के समकक्षता के निर्धारण का प्रस्ताव किया गया है, जो निम्नवत है। अब उसके पास आप यहाँ पर देख सकते हो केंद्र राज्य सरकार के किसी बोर्ड विश्वविद्यालय U G C A I C T E DOEACC से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्थान से कम से कम एक वर्ष की अवधि का आपका O Level पाठ्यक्रम उत्तीर्ण। उसके बाद दूसरे नंबर पे आप देखिए, केंद्र राज्य सरकार से किसी बोर्ड विश्वविद्यालय U G C A I T C E N I L I T DOEACC से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्थान टेन प्लस टू के उपरांत कंप्यूटर में कम से कम एक वर्ष की अवधि का निम्नलिखित पाठ्यक्रम उत्तीर्ण। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एक वर्ष का ये आपका पाठ्यक्रम होना चाहिए। D O A P, D O M A, A D C, A D C A. उसके बाद आपका यहाँ पे A D C H, A D C P, D C A, D C F A, D C S, D C T T, D I P, D I S A, D I S M, D I T, D S T, D T P. और उसके बाद आपका यहाँ पे M D C A, M D C I S M, M D I T, M O M S P, C I and S N, A D C T, C S S T, A D H N, A D I, A D P, A D S C, A I T T, P G D C W D, ये सारे आपके एक साल के कोर्स इंटर के बाद होने चाहिए, तो ये भी आपके O Level के समकक्ष माने जाएंगे। उसके बाद तीसरा पॉइंट आप यहाँ पे देखिए, केंद्र सरकार, केंद्र राज्य सरकार के किसी बोर्ड विश्वविद्यालय U G C, A I C T E, उसके बाद N I E L I T, DOEACC से मान्यता प्राप्त सरकारी सरकारी निजी संस्था से टेन प्लस टू या स्नातक के उपरांत की जाने वाली कम से कम एक वर्ष की अवधि का आपका P G D C A या डी सी ए पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अगला U P D E S C O से उत्तीर्ण एक वर्ष का डी I T हो आपका। स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन रहा हो। उसके बाद आपका अगला है स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन रहा हो। उसके बाद आपका है B S C I T, M C A, B tech, A level, B level, C level के कंप्यूटर कोर्स, बी सी ए आपका हो, M S C cyber law and security, B S C में कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में आपका हो। केंद्र राज्य सरकार की किसी बोर्ड विश्वविद्यालय U G C, A I C T E और उसके बाद आपका मान्यता प्राप्त सरकार निजी संस्थान से हाई स्कूल के उपरांत कम से कम एक वर्ष की अवधि कंप्यूटर में डिप्लोमा पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। उसके बाद यहाँ पे केंद्र सरकार की किसी बोर्ड विश्वविद्यालय डे के मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन से कंप्यूटर में कम से कम एक वर्ष की अवधि का कोई पाठ्यक्रम हो कंप्यूटर मिशन से, कंप्यूटर साक्षरता मिशन से। उसके बाद आईटीआई से बावन सप्ताह का, आईटीआई से बावन सप्ताह का computer operator and programming assistant COPA course अगर आपने किया है वो भी मान्य होगा। उसके बाद केंद्र सरकार के किसी विश्वविद्यालय N I L I T से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्थान में तीन वर्षीय उत्तीर्ण डिप्लोमा।
उसके बाद यहाँ पे अतः ये हो गया। अतः मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है, कंप्यूटर O Level तथा उसकी समकक्षता निर्धारित किए जाने हेतु उपर्युक्त अनुसार कार्यवाही सुनिश्चित कराने का कष्ट करें। तो यह शासनादेश भविष्य में विज्ञापित होने वाले चयन पर लागू होगा। और ये दोस्तों आप देख सकते हैं डॉक्टर देवेश चतुर्वेदी अपर मुख्य सचिव द्वारा ये जारी किया गया था। तो ये समकक्षता संबंधी जो आपका कन्फ्यूजन रहा होगा तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से आपके डिग्री डिप्लोमा हैं जो O Level के समकक्ष हैं, जिससे आपके पास अगर इनमें से कुछ है तो आप जो है यूपीपी में आई हुई जो भी वैकेंसी है ये जिसमें आपका O Level के समकक्ष ले रहा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये कुछ जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी थी दोस्तों जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो वीडियो आपको कैसा लगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक करिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।